So, welcome back to my channel, जिसका नाम है Education Gym with Rishav Raj, कैसे आप सब, तो जैसा कि आप सब को पता है कि D.U.S.O.L. University आप सब का assignment based evaluation करवा रहा है, July 2021 का, ठीक है, तो अभी जिस topic पे मैं assignment solve करवा रहा हूं, वो है personal tax, बहुत बच्चों के आरे थे, वो है become fourth semester personal tax planning, code है 52413403, ओके, तो देख सकते हैं यहां पर 100 marks का है, कोई दो question आपको उठाने है, यहां से question paper से, तो यहां पर आप देख सकते हो, first question, second question के यहां पर मैंने आपका question number second and fourth कर रहा है, ओके, तो देख सकते हैं, second में दो पार्ट दिया हुआ है, A and B, and fourth question में आपकर से particular A की question है, जिसके अंदर आप से दो option बोले ग निकलेगा, okay, तो बढ़ते हैं, आगे solution के तरफ, तो hope आप सबने like, share and subscribe कर दिया हुआ चैनल को, ठीक है, तो चड़ते है solution के, okay, question number second A point, ठीक है, जिसमें आपको लिखना है, computation of total taxable income of Mr. S, for assessment year, A, Y यानि assessment year 2020 to 21, इस तरह का आप format बनाओगे, ठीक है, जो क्या आपका रहता है salary chapter से, ठीक है, salary means, जिदें 5 heads है, format तो इसी तरीके से बनते है, particular amount amount, तो first आपको करना है, income from house property, self occupied है, ground floor, self occupied है, net है, annual value, क्या निकला है, nil, deduction under section 24 के तोड़ान होगा, या पी क्या क्या मिलेगा, interest on loan, 5 लाग पे add दिए, 12%, ठीक है, and pre construction, and 10% मिलेगा, pre construction के या पे 2 star लगा, यानि working notes देख लेना, ठीक है, house property का कितना है, 1,40,000 negative में, income from other sources, कितना है, 5,00, total taxable income, आगे आपका, ठीक है, then again, उसका second बनाना है आपको, जिसमें आप से बोला गया, ground floor, self occupied है, and first floor, let out है, okay, तो ये जो rented हैं, या पे आप लेटाउट भी लिख सकते हो, कोशन ठीक रहेगा, ठीक है, 50 marks का है, तो इस मज़ी से आप करना होगा है, तर आप से यहाँ पर assumption and suggestion भी देना है, तो assumption में देख लो क्या देना है, and working notes जरूर बनाना, working notes के भी marks होते है, okay, तो working notes में आपको pre construction interest बताया होगा है, ठीक है, तो यहाँ से आपका start होता है, कोशन number second का viewpoint, ठीक है, जिसमें आप से बोला गया था, house property में, let out portion and solve occupied का किस तरही के से determine करते हो, ठीक है, तो इधर से आप देख ले, and करे, second यह वाला भी, इसी के साथ आएगा, दोनों, जो भी आपको, दोनों, मैंने यह heading के साथ दिया, दोनों heading के साथ ही लिखना है, ठीक है, वहाँ पर एक ही बार पूछा है, यहाँ पर आपको दो cases बता दिये गए, okay, then आपके चलते हैं, question number fourth पे, तो fourth question पे हम चलते हैं, fourth का A question नहीं है, fourth का A नहीं, यानि कि A की पार्ट है, जिसके अंदर दो बार आपसे बोला गया है, option A, and option 2 में करने हैं, ठीक है, तो इस तरीके से compute करने हैं, basic salary, fairness, allowances, CCA, यानि city compensation allowance, जो जो भी है, वो यहाँ पर बताया, after that, जो भी आपका income निकलता है, taxable income, उसके बाद आपको उसका tax liability बताने, कितने rate में कितना आएगा, ठीक है, आपको पता होगा, जितने भी होते है, residence, उनकी age limit के उपर, आपका slab rates है, decided, तो आपको rate पताईए, ठीक है, तो यहाँ पर option 1 बनेगा, and then option 2, आपको tax liability भी बतानी है, आपको तुम्हें उसके साथ के साथ बताए, GTI माने आपका gross total income, deduction under section 6A, 80C के अंदर आपका आयागा, ठीक है, एक PPF, and आपका यह 5 lakh वाला 10% का, tax liability आपका जो भी आगया, उसको round off कर दो, इसमें आपको कौन-कौन से size लग जाते है, एक education and higher education says, ठीक है, and 4% का लग जाता है, और भी एक उता है, ठीक है, then after that, यह वाला question भी आप कर दो, इसके साथ, यह option 2 है, ठीक है, यह होने के साथ, आपके 2 question complete हो जाते है, personal tax के लिए, काफी देर से बच्चे बोल रहे थे, and कल बीजी था, but आज थोड़ा सफरी था, तो अ आपको वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो अच्छी लगी हो, तो like, share and subscribe कर देना, thanks for watching this video, मिलते हैं next video में, तब तक के लिए, tata and good bye